नमस्कार दोस्तों, स्वागत हम सभी का या फिर से आपके अपने YouTube channel government employee news में। दोस्तों, पैंसठ लाख pensioners को बड़ी राहत, सरकार ने शुरू की एक नई सेवा। जी हां दोस्तों, लाखों pensioners और Family Pensioners के लिए एक बड़ी महत्वपूर्ण अपडेट यहां पर निकल के आई है और खासतौर से हमारे उन सभी pensioners और Family Pensioners के लिए जो कि EPS-95 के अंदर आते हैं, उन सभी के लिए। जैसे कि यहाँ पर देख सकते हैं, ये श्रम और रोजगार मंत्रालय की तरफ से 11 जून 2020 को जारी की गई एक प्रेस विज्ञप्ति है और इस प्रेस विज्ञप्ति में यहाँ पर बताया गया है कि ईपीएफओ ने Pension भोगियों के लिए जीवन प्रमाण के संचालन हेतु सीएससी नेटवर्क को सक्रिय किया है। यानी कि अब pensioners और Family Pensioners अपना life certificate अपने घर के पास में ही किसी भी कॉमन सर्विस सेंटर के द्वारा सबमिट कर सकेंगे। तो आइए देख लेते हैं यहाँ पर क्या है ये पूरी खबर, किस तरीके से EPS-95 के pensioners और Family Pensioners इस सुविधा का लाभ उठा पाएंगे, तो इसके बारे में यहाँ पर आप जान लेते हैं। तो ईपीएस Pension भोगियों को घरों के नज़दीक तक सेवा पहुंचाने की आवश्यकता को देखते हुए विशेष रूप से कोविड नाइन्टीन महामारी की चुनौतीपूर्ण अवधि के दौरान ईपीएफओ ने डिजिटल जीवन प्रमाण पत्र जमा करने की सुविधा प्रदान करने के लिए कॉमन सर्विस सेंटर यानी सीएससी के साथ सक्रिय भागीदारी की है। और यहाँ पर कहा गया है कि लगभग 3.65 लाख से ज़्यादा कॉमन सर्विस सेंटरों के नेटवर्क के माध्यम से ईपीएफओ अपने 65 लाख Pension भोगियों को उनके निवास स्थान के करीब डिजिटल जीवन प्रमाण जमा करने की सुविधा प्रदान कर रहा है। ईपीएस Pension भोगियों को अपनी Pension निकासी जारी रखने के लिए प्रत्येक वर्ष जीवन प्रमाण या फिर life certificate जमा कराना होता है, जो कि हर एक pensioners को कराना होता है। उसी के बाद में उसकी Pension कंटिन्यू रखी जाती है, वरना उसे बंद कर दिया जाता है। तो यहाँ पर कहा गया कि ईपीएफओ के द्वारा अंगीकृत किया गया एक multi agency model EPS pension भोगियों को उनकी सुविधा और पसंद के अनुसार सेवा वितरण एजेंसी का चयन करने की स्वायत्तता प्रदान करता है। और इसके अलावा यहाँ पर यह भी कहा गया है कि ईपीएस Pension भोगियों को उनकी सुविधा के अनुसार पूरे वर्ष के दौरान कभी भी डिजिटल जीवन प्रमाण पत्र करने की अनुमति प्रदान करने के लिए एक बेहद महत्वपूर्ण नीतिगत परिवर्तन यहाँ पर किया गया है। यानी कि अब नवंबर नहीं, कभी भी यानी साल के किसी भी महीने में EPS-95 के pensioners और Family Pensioners अपना जीवन प्रमाण पत्र सबमिट कर सकते हैं। इसके अलावा जीवन प्रमाण पत्र जमा करने की तिथि से लेकर एक वर्ष तक वैध रहेगा। इससे पहले Pension भोगियों को नवंबर माह में ही जीवन प्रमाण पत्र जमा कराना जमा कराना आवश्यक होता था। परिणाम स्वरूप Pension भोगियों को कठिनाइयों का सामना करना पड़ता था और Pension में रुकावट के कारण बड़ी संख्या में शिकायतें आती थी। इसके अलावा जीवन प्रमाण पत्र देरी से जमा होने के कारण यह कुछ महीनों तक के लिए यानी कि केवल नवंबर तक के लिए ही वैध रहता था और इस इससे Pension भोगी समर्थक कदम को ईपीएस Pension भोगियों को परेशानी मुक्त सामाजिक सुरक्षा कवर कवर प्रदान करने के लिए उठाया गया है। यानी कि अब जो EPS-95 के pensioners और Family Pensioners हैं वो साल के किसी भी महीने में अपना life certificate सबमिट करा सकते हैं और वो अगले साल एक साल तक के लिए वैलिड रहेगा। तो ये एक बड़ी ही महत्वपूर्ण राहत वाली खबर हमारे लगभग पैंसठ लाख से अधिक pensioners और Family Pensioners के लिए ईपीएफओ की तरफ से दे दी गई है। दोस्तों वीडियो में इतना ही। जानकारी कैसी लगी कमेंट बॉक्स में लिखकर जरूर बताएं। वीडियो को लाइक करें, Share करना ना भूलें और बने रहें आप हमारे YouTube Channel के साथ ऐसी ही लेटेस्ट ऑथेंटिक अपडेट्स को सबसे पहले जानने के लिए। धन्यवाद।